हेलो, गुड आफ्टरनून, नमस्कार। agriculture adda247 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरा नाम है डॉक्टर मीनाक्षी राठी और दो बजे हम अपनी एमसीक्यूज़ के साथ मिलते हैं entomology से, यानी कि स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स, जिसमें जो है आ, हम यहाँ पर एमसीक्यूज़ प्रैक्टिस करेंगे और टारगेट करेंगे अपने इफ़को के एग्ज़ाम के लिए। ठीक है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अगर आ, आप रेगुलर स्टूडेंट हैं तो आप सभी का मोस्ट मोस्ट welcome है। Thank you so much for coming to the video. और आज बड़ी ही खुशखबरी है, आज हम जो है सिक्सटी के सब्सक्राइबर्स पर पहुंच गए हैं। तो a very very thank you to all of you. अगर आप नहीं होते तो हम नहीं होते, तो चैनल नहीं होता, सब्सक्राइबर के बिना चैनल किस काम का भाई। तो आ, सारे ही सब्सक्राइबर को बहुत बहुत thank you हमें सिक्सटी के पहुंचाने के लिए। Good afternoon Nancy, Purushottam, Abhishek, Sumit and welcome to the session. तो अड्डा की ऐप आप सभी को पता है, अगर डाउनलोड नहीं की है तो अब तो डाउनलोड कर ही लीजिए। मैडम रोज़ बोलती है, थोड़ी सी रिस्पेक्ट मैडम की रख लीजिए और अड्डा ऐप को जो है डाउनलोड कर लीजिए। इसमें काफ़ी कुछ आपको क्विज़ मिलती है, आपकी सारी यूट्यूब क्लासेस भी इस पर अलाइंड रहती हैं और आ, कुछ मॉक टेस्ट वगैरह भी इसमें आपको मिलते हैं। चलिए अब करते हैं अपनी क्लास की शुरुआत जय श्री गणेश के साथ। ठीक है, नहीं अब नवरात्रि चल रही है, अब हम कहेंगे जय माता दी के साथ। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं जय माता दी के साथ। आई I P M relies on, आपका इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट किस चीज़ पर सबसे ज़्यादा रिलाई करता है ना, कब हमें पता चलता है कि हमें इस इंसेक्ट को जो है कंट्रोल करने की ज़रूरत है, चाहे केमिकल से, चाहे कल्चरल प्रैक्टिस से, चाहे आपकी रेजिस्टेंट वैरायटी से। तो economic threshold level, total loss of the crop, resistant pest या ससेप्टेबल पेस्ट, किस चीज़ पर जो है ये हेविली डिपेंड करती है। राम राम जी, तो आपका बहुत बहुत स्वागत है सेशन में। इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल क्या होता है? इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल जिसको आप ई टी एल बोलते हैं। इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल क्या है कि जब इंसेक्ट आपके क्रॉप को खा रहे हैं, उस पर क्षति पहुंचा रहे हैं, उसकी लीफ को खा रहे हैं, उसका सेल सैप चूस रहे हैं, उस टाइम क्या आ, अगर वो इक्का दुक्का इंसेक्ट है तो हम उसे खाने देते हैं। ऐसा भी नहीं, मतलब निर्दयी नहीं बनना है ना कि एक इंसेक्ट दिखा नहीं और आपने उसको मार दिया। इंसेक्ट को भी जीने का हक है। इंसेक्ट बहुत अपने इकोलॉजिकल फ़ायदे के लिए यूज़ होते हैं। तो जब हमें लगता है ना कि इनकी पॉपुलेशन इतनी बढ़ गई है कि हमें इकोनॉमिक लॉस होने लगेगा, हमारी यील्ड जो है गिरने लगेगी सिग्निफिकेंटली, तभी जो है इनका कंट्रोल किया जाता है। अगर तब तक हमें लगता है कि चल रहा है काम, तब तक चलाना चाहिए।
सभी को इस धरती पर जीने का हक है, इन्हें भी दे-, जीने देना चाहिए। तो यस, सभी बच्चों ने जो है करेक्ट आंसर किया है। Economic threshold is the right answer. ETL पर जो है आपका पूरा आईपीएम आधारित होता है। Second is projected, uh, project directorate of biological control is located at. Biological control का प्रोजेक्ट डायरेक्टरेट कहाँ स्थित है? बैंगलोर, न्यू दिल्ली, फरीदाबाद और जयपुर। प्रोजेक्ट डायरेक्टरेट, uh, का, uh, जो है बायोलॉजिकल कंट्रोल का कहाँ स्थित है? तो ये है आंसर बैंगलोर। बैंगलोर में आपका जो है आई, अ, अ, बायो कंट्रोल एजेंट्स का जो प्रोजेक्ट डायरेक्टरेट है वो बैंगलोर में स्थित है। चलिए moving to the next question. Red cotton bug lay its egg on. Red cotton bug अपना, अ, जो एग्स है वो कहाँ ले करता है, यानी कि कहाँ उनको जो है ये अंडे देता है? बॉल्स के ऊपर देता है, इसकी लीफ के ऊपर देता है, सॉइल में देता है या फिर इसके फ्लावर के ऊपर देता है। रेड कॉटन बग जो है अक्सर आपके कॉटन में लेट सीजन में देखने को मिलता है, जब आपकी कॉटन अक्सर मैच्योरिटी की तरफ आ रही होती है, बड़ी हो चुकी होती है, तब आपको अक्सर ये है फील्ड में नजर आने लगता है। तो इसका जो राइट टाइम है वो अभी है, क्योंकि अब जो है आपकी क्रॉप, अ, लगेगी। लगने के बाद, अ, जब आपकी हार्वेस्ट होती है, I think नवंबर के आसपास हार्वेस्ट होगी, तब जो है, अ, उससे पहले एक महीने पहले, डेढ़ महीने पहले आप रेड कॉटन बग को देख पाएंगे। तो ये जो है, अ, आपके एग्स ले कहाँ करता है? तो ये आपके, अ, एग्स सॉइल में देता है, रहता प्लांट पर है, अंडे सॉइल में देता है। और जो भी आपका इंसेक्ट सॉइल में अंडे देता है उसमें हमेशा मैनेजमेंट में ये गांठ बांध लीजिएगा, मैनेजमेंट में आपको हमेशा डीप प्लॉइंग करनी होगी। डीप प्लॉइंग से क्या होता है कि आपकी जो मिट्टी है वो उलट फेर हो जाती है और ये एग्स जो हैं ऊपर की तरफ आ जाते हैं। और अप्रैल मई में काफ़ी, अ, अ, मतलब, अ, सॉरी, अ, आपकी जब क्रॉप हार्वेस्टिंग की तरफ होती है, अगस्त में भी जो है काफ़ी अच्छी धूप निकलती है, तो प्लॉइंग इसको काफ़ी हेल्प करती है। इसके एग्स जो है सन में एक्सपोज हो जाते हैं और हाई टेम्परेचर की वजह से मर जाते हैं। तो इसका ये कंट्रोल काफ़ी अच्छा रहता है सभी उन इंसेक्ट का जो सॉइल में अंडे देते हैं। आप सॉइल को स्टेरलाइज करेंगे और सॉइल को स्टेरलाइज करने का सबसे अच्छा तरीका होता है सन ड्राइंग का, ठीक है। तो ये, आ, जो है आप याद रखिएगा। Next question comes to sorghum shoot fly. Sorghum shoot fly अपने अंडे कहाँ देती है? अब, आ, रेड बग के अंडे तो आपने पता लगा लिया, अब इसके अंडे बताइए कहाँ होते हैं? सरफेस पे होते हैं या फिर, आ, लोअर सरफेस पे होंगे या अपर सरफेस पे होंगे लीफ के, फ्लावर्स या फिर रूट्स। कहाँ पर आपकी जो है sorghum shoot fly eggs lay करती है? Upper surface of the leaf, lower surface of the leaf, flower या फिर रूट्स।
तो देखिए कुछ स्पेसिफिक ही होता है जब आपसे किसी भी इंसेक्ट की लाइफ साइकिल पूछी जाती है, यानी कि उस लाइफ साइकिल में कुछ स्पेसिफिक है, इंटरेस्टिंग है, तभी आपसे पूछी जाती है, अदरवाइज इंसेक्ट्स की लाइफ साइकिल को नहीं छेड़ा जाता है। सो, यहाँ पर भी बहुत सारे हमें आंसर्स मिल रहे हैं। Purushottam says A, Aarti says B, Sumit says B. Answer is lower surface. आपकी जो लीफ है उसके नीचे की तरफ जो है ये अंडे ले करता है, ऊपर की तरफ क्यों नहीं करता? ऊपर की तरफ तो सन से एक्सपोज्ड होती है भाई, बहुत गर्मी होती है, तो ये नीचे की तरफ ले करता है, उसको अच्छा सा कोना भी मिल जाता है अंडे देने के लिए, उनको धूप भी नहीं लगती और अच्छे से वो फलते फूलते हैं और नोटिस भी नहीं होते जब तक वो बहुत ज़्यादा नंबर में नहीं होते। तो ये लोअर सरफेस पर जो है इसके अंडे दिए जाते हैं। Then next question, indicate which one is the ear head midge. इनमें से कौन सा ईयर हेड मिज है? ईयर हेड मिज मीन्स जो आपके ईयर को ही डायरेक्टली इन्फेक्ट करते हैं। कॉन्टेनेरिया शॉर्गिकोला को, कैलोकोरिस एंगिस्ट्रेटा को, ऑर्सियोलिस और ओराइजी को, या फिर काइलो पार्टेलिस को। इनमें से कौन सा जो है आपका ईयर हेड मिज कहलाता है? तो इसमें आपका आंसर क्या होना चाहिए? ये आपका जो है कॉन्टेरिनिया शॉर्गिकोला जो है इसका हेड मिज होता है। कैल्कोकॉरिस एंगुस्टाटा जो है इसका हेड में ही ये अटैक करता है, लेकिन ये हेड बग होता है, मिज नहीं होता है। ठीक है, यहाँ तो आपको ओराइजी से ही पता चल रहा है कि ये राइस का इंसेक्ट है, और काइलोपारेटिस का कॉमन नेम क्या होता है? Stem borer. तो काइलोपैरेटिस क्या है आपका? स्टेम बोरर होता है। तो ये आपके जो है हेड को जो अफेक्ट करता है मिज, उसका नाम होता है कॉन्टोरिनिया शॉर्गिकोला। चलिए, the spotted bollworm, spotted bollworm इसका नाम क्या होता है? इरियास विटेला, इरियास इंसुलिना, हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा या फिर पेक्टोनोफोरा गोसिपिला। ये तो काफ़ी कॉमन इंसेक्ट है आपकी कॉटन क्रॉप का। तो बताइए द स्पॉटेड बॉल वर्म जो है इनमें से इसका साइंटिफिक नेम कौन सा है? Which is the scientific name of spotted bollworm? ये कॉटन का जो है मेजर इंसेक्ट है और इसका नाम क्या होता है? इरियास विटेला। ठीक है, इंसुलिना भी जो है आपका स्पॉटेड बॉलवर्म में ही आता है। आ, तो एक्चुअली तो ये दोनों करेक्ट होते हैं, इरियास विटेला भी करेक्ट होता है, इरियास इंसुलिना भी करेक्ट होता है, लेकिन विटेला जो है अपने रीजन में ज़्यादा पाया जाता है एज कंपेयर टू इंसुलिना। तो यहाँ पर जो है आपका आंसर जो है इरियास विटेला लगेगा, सी नहीं लगेगा बच्चा। हर क्वेश्चन का आंसर हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा नहीं होता है।
चलिए, the vector of rice tungro disease, rice tungro disease का वेक्टर कौन सा होता है? राइस टंगरो डिजीज एक वायरस की वजह से होती है। ये वायरस ट्रांसमिट किया जाता है एक इंसेक्ट के द्वारा, ठीक है। तो वो इंसेक्ट कौन सा है? नेफोटेक्टिक, नेफोटेक्टिक्स वायरेंस, एफिड क्रेसिवोरा, बेमिसाइड टबैकी या फिर Toxoptera aurantia. Which one is the rice tungro disease का जो है वेक्टर ये होता है? तो राइस टंगरो डिजीज आपकी राइस की वायरल डिजीज है जिसमें ये अक्सर स्टंटेड ग्रोथ दिखाता है, यानी कि पौधा जो है काफ़ी छोटा रह जाता है और इसकी जो फ्रूटिंग है वो काफ़ी इफेक्ट होती है, कम ही फ्रूटिंग इसमें आती है, यील्ड काफ़ी इसमें हैम्पर हो जाती है। तो यहाँ पर आंसर आ रहे हैं पुरुषोत्तम सेज बी और A A A is the right answer. Nephotettix virens जो है आपका राइस टंगरो डिजीज का वेक्टर होता है। तो ये जो नेफोटेक्टिक वायरेंस है इसको हिंदी में, मतलब हिंदी में नहीं, कॉमन नेम में क्या कहते हैं? Green grass hopper, grass hopper और leaf hopper, actually not grass hopper. तो ये एक लीफ हॉपर है जो आपका टंगरो वायरस को जो स्प्रेड करने में उसका वेक्टर एज अ यूज़ किया जाता है, उसको स्प्रेड करना में काफ़ी हेल्पफुल रहता है उसके लिए, हमारे लिए तो नुकसानदायक ही है, ठीक है। चलिए, Which one of the following crop has the outbreak of woolly aphid been recently noticed? ठीक है, इनमें से एक क्रॉप है जिसमें अभी अभी जो है वुली एफिड का अटैक देखा गया है। पहले उसमें वुली एफिड का अटैक नहीं होता था, लेकिन रिसेंट ईयर्स में देखा जाता है कि इसमें वुली एफिड का भी अटैक होने लगा है। तो ये कौन सी क्रॉप है? मेज, बार्ले, शुगरकेन या फिर कॉटन? तो इसका आंसर है आपका शुगर केन। शुगर में केन में जो है अब आपकी वुली एफिड्स के अटैक्स देखे जाने लगे हैं, तो sugar cane is the right answer. और जो ये वुली एफिड का अटैक है इसका नाम क्या है? इसका नाम है सिरेटोवा क्यूनो लैनिगेरा। तो ये इसका जो है नाम है। Then आपका इरियोसोमा लैनिगेरा है, एफिस गोसिपाई है, ये आपका कॉटन का इंसेक्ट एफिड है। लिपाफिस जो है आपका आ, क्या होता है, सिल्वर फिश आपका जो है लिपाफिस होता है, ठीक है। और ये इरियोसोमा लैनिगेरा जो है ये भी जो है वुली एफिड ही होता है, लेकिन ये एप्पल का वुली एफिड होता है।
तो ये जो है आपका एप्पल का वुली एफिड होता है जो, अ, शुगर केन में अटैक कर रहा है, उसकी, अ, जो स्पीशीज हैं वो दूसरी हैं। ये सिरेटोवो क्यूनो के, अ, लगाता है आगे, और ये इरियोसोमा। तो इरियोसोमा तो काफ़ी फेमस है, एप्पल वुली एफिड के नाम से आप इसको जानते हैं, और ये काफ़ी फेमस इंसेक्ट है, अ, जो एप्पल में, अ, अ, इन्फेस्टेशन करता है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कोस्मोपोलाइट्स सॉर्डिडस, सॉर्डिडस, कॉस्मोपोलाइट सॉर्डिडस, अ, जिसको बनाना राइजोम विविल भी कहा जाता है, तो ये बनाना राइजोम विविल जो है ये कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है? पायरिलिडी फैमिली से, कर्किलिडी फैमिली से, थ्रिपिडी फैमिली से या फिर एफिडी फैमिली से? विच, टू विच फैमिली आपका जो राइजोम विविल है, बनाना राइजोम विविल, ये कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है? आपके वीविल्स कौन सी फैमिली से बिलोंग करते हैं? To which family of weevils belongs? कुछ एक्सेप्शन इसमें है नहीं, बहुत इजीली है। तो आपकी जो फैमिली, आपके वीविल्स की जो फैमिली होती है वो कुर्कुलिनिडी फैमिली होती है, जिससे ये बिलोंग करते हैं। और इनका ऑर्डर कौन सा होता है? इनका ऑर्डर क्या होगा? कॉलियोप्ट्रा। ठीक है, कॉलियोप्ट्रा ऑर्डर से ये बिलोंग करती हैं। फैमिली इनकी कर्कुलिनिडी होती है। और कॉलियोप्ट्रा ऑर्डर से आपका और कौन बिलोंग करता है? बिटल्स बिलोंग करती हैं। तो बिटल्स और वीविल्स जो है आपके सेम ऑर्डर में आते हैं, जस्ट डिफरेंट फैमिलीज में आते हैं। तो थोड़ी थोड़ी क्लासिफिकेशन ऐसे ही याद हो जाएगी, है ना। तो आपके बिटल्स हमेशा कॉलियोप्ट्रा ऑर्डर में आते हैं, I think ये तो आप सभी को पता ही होगा। लेकिन वीविल्स भी कॉलियोप्ट्रा में आते हैं और इनकी जो फैमिली है वो डिफरेंट है। जो आपकी वीविल वाली फैमिली है ये कर्कुलिनिडी फैमिली में फॉल करते हैं। चलिए moving to the next one, scientific name of sorghum aphid. Sorghum aphid का साइंटिफिक नेम क्या है? Which one of them is the name of sorghum aphid? चारों ऑप्शन आपके सामने है और आपका समय शुरू होता है अब। ठीक है, आपको कल से टाइमर मिलेगा। मैं कोशिश करूँगी कल से मैं पीपीटी पर जो है टाइमर लगाऊं ताकि आपको 15 सेकेंड्स ही मिले आंसर करने के लिए, and then we will moving to the next question. तो बहुत ज़्यादा वेटिंग नहीं करेंगे, फटाफट से आंसर करेंगे। हाँ, जहाँ एक्सप्लेनेशन करने की ज़रूरत होगी वहाँ एक्सप्लेनेशन की जाएगी, डोंट वरी।
चलिए आंसर आरती ने आंसर किया है बी, हिस्टेरोन्यूरा। और कोई? Purushottam says A. So yes, A is the right answer. आपका जो मेलानोफिस सैकराई है इसको आप शॉर्गम एफिड के नाम से जानते हैं। तो सैकराई से थोड़ा सा देख लीजिएगा क्योंकि यहाँ पर आपको थोड़ा सा एस्टिमेशन हो जाता है कभी-कभी नाम देखकर ही। जैसे किसी के पीछे शॉर्गी कोला है तो फॉर श्योर वो शॉर्गम का ही इंसेक्ट है, ठीक है। ये कुछ नहीं आ रहा है, ये तो क्वेश्चंस तो इजी हैं भाई। देखो साइंटिफिक नेम्स थोड़े से हार्ड हैं, क्वेश्चंस तो इजी हैं, है ना। लेकिन प्रॉब्लम मेरी भी यही है और आपकी भी यही है कि हमें साइंटिफिक नेम्स जो है लर्न नहीं होते हैं, जिसकी वजह से अब हमें शॉर्गम एफिड का पता होता है, शॉर्गम एफिड क्या क्या करने वाला होता है हमें ये भी पता होता है, हमें उसका साइंटिफिक नेम याद नहीं रहता है, ये हमारी प्रॉब्लम है। तो इसीलिए ये मेरी खुद की भी प्रॉब्लम है, डोंट वरी अबाउट इट। तो कहानियाँ बनानी शुरू कर दी, कर दीजिए, मतलब आप, अ, उसको ना किसी चीज़ के लिंक से कहानी बनाकर याद करेंगे तभी ये श-, जो साइंटिफिक नेम्स हैं वो आपको याद रहेंगे। अदरवाइज जो है आप, अ, साइंटिफिक नेम को रटने की कोशिश करेंगे लेकिन नेक्स्ट डे या उससे नेक्स्ट डे ही भूल जाएंगे, ठीक है। तो आपका जो, अ, हिस्टेन्यूरा है, हिस्टेन्यूरा को, अ, कॉमनली क्या कहा जाता है? इसको, अ, रस्टी प्लम एफिड कहा जाता है। रस्टी प्लम एफिड यानी कि ये प्लम का एफिड है। Rusty plum aphid is the name of Histineura. तो ये दोनों ही एफिड्स हैं। अब इस तरीके के जब क्वेश्चन आते हैं यानी कि दोनों ही एफिड्स हैं, किसी तरीके से आपने याद कर लिया भैया ये भी एफिड है और ये भी एफिड है, वो वाला नाम याद करना तो बहुत आसान होता है जिसके नाम में ही एफिस आ जाता है, वो तो हमें पता चल जाता है कि ये एफिड है, राइट। तो, अ, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी हमें यहाँ पता चल जाता है इसमें एफिस आ गया है यानी कि ये एफिड है। लेकिन इस तरीके के नाम याद करने में आपको दिक्कत होगी जिसमें एफिड का नाम ही कहीं नहीं आता है। तो, अ, एक दो एक्सेप्शंस रहेंगे, एक दो एक्सेप्शंस को आपको अलग से लिख के याद करना है ताकि आप उसको रिमेम्बर कर पाएं। चलिए moving to the next question. तो Subhash Chandra says you are my favourite teacher, so, uh, grateful to know that, क्योंकि, uh, बहुत अच्छा लगा सुनकर, थैंक यू सो मच। ठीक है, चलिए अब फिर से क्वेश्चन की तरफ चलते हैं क्योंकि इधर जो है हमारे पास आधा ही घंटा होता है, वही गप्पे मारने का टाइम थोड़ा सा कम रहता है। चलिए, the following is the most notorious polyphagous pest. इनमें से कौन सा जो है सबसे नोटोरियस पॉलीफेगस पेस्ट है? नोटोरियस का क्या मतलब होता है? नोटोरियस का मतलब होता है someone who is famous for bad qualities.
बैड क्वालिटी के लिए फेमस होते हैं, पॉपुलर होते हैं, उनको बोलते हैं ये नोटोरियस है, है ना। लेकिन हम जनरली इंग्लिश में नोटोरियस को कब यूज़ करते हैं? हम इंग्लिश में नोटोरियस को तब यूज़ करते हैं जब कोई हमें शरारती बच्चा दिखता है, तो हम कहेंगे कितना नोटोरियस है। तो एक्चुअली डिक्शनरी मीनिंग इसका क्या है? Someone who is popular for its bad qualities. तो आज I think सुबह IBPSO की क्लास में कोई मुझे कह रहा था मैम इंग्लिश पढ़ा दो, तो मैम साथ साथ तुम्हें इंग्लिश पढ़ा रही है, ठीक है। हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा आंसर आ रहे हैं, तो ऑफ कोर्स ये तो सभी को पता है क्योंकि हर क्रॉप में एक इंसेक्ट हेलिकोवर्पा होता है। Helicoverpa is so famous, so widely spread, और ये बहुत ही पॉलीफेगस नेचर का है, ये हर क्रॉप में फीड करता है ऑलमोस्ट। तो ये जो है सबसे पॉपुलर और नोटोरियस पॉलीफेगस पेस्ट है। काई, काइलो इंसर्टेलिस क्या होता है? काइलो इंसर्टेलिस, काइलो पैरटेलिस मैंने आपको बताया था वो स्टेम बोरर होता है, और का, ये भी जो है आपका स्टेम बोरर में ही आ, मतलब आ, उसी की कैटेगरी में आता है, ठीक है। तो ये आपके थ्रिप्स होते हैं, थायरिसिस इसमें आ जाता है, तो ये थ्रिप्स होते हैं। तो इस तरीके से ही थोड़ा थोड़ा आइडिया लगाकर ही आपको जो है आ, क्योंकि ऑफ कोर्स आपका रिटन एग्जाम तो है नहीं, तो अगर आ, आप मेजर उसकी पूरी स्पेलिंग याद ना करके भी उसमें से कुछ पार्ट को जो है अपने पिक्चर में बना लेते हैं या उससे स्टोरी बना लेते हैं या उसको किसी तरीके से रिलेट कर पाते हैं, टिक मार्क क्वेश्चन तो वहीं से हो जाएंगे। लेकिन साइंटिफिक नेम बच्चे करने पड़ेंगे क्योंकि अक्सर आजकल एग्जाम में साइंटिफिक नेम वो जानबूझकर डालते हैं ताकि बच्चे कंफ्यूज हो जाएं। तो ये आपको करना पड़ेगा, इसकी कोई दवाई मेरे पास आपके लिए उपलब्ध है ही नहीं, इसके लिए मैं बहुत माफ़ी चाहती हूँ। चलिए next question, the holes at the base of the sorghum peduncle are due to. Sorghum की पेडंकल यानी कि उसकी जो स्टेम है या पेडंकल है उसमें होल्स देखने को मिलते हैं, उसमें छेद देखने को मिलते हैं। तो इनमें से आपको क्या लगता है कौन सा इंसेक्ट ये काम कर सकता है? काइलोपारेटस कर सकता है, एथ्रिगोना सोकैटा कर सकता है, एंड कॉन्टेरिनिना शॉर्गिकोला कर सकता है, या कैलोकोरस एंगुस्टाटा कर सकता है। तो काइलोपैरेटस मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, ये स्टेम बोरर होता है, है ना। और ये भी मैं बता चुकी हूँ आपका जो एंग्वेस्टस होता है ये क्या होता है, आपका हेड बग होता है। तो ये आपका हेड बग होता है।
और दो रह गए हैं, ये भी I think हमने पढ़ा था कॉन्टो, कॉन्टेरिनिया शॉर्गिकोला, तो ये भी I think ये हेड मिज होता है जो हमारा पहला या दूसरा क्वेश्चन ही था, तो इसको हेड मिज कहते हैं। और इसको क्या कहते हैं ये मुझे भी नहीं पता भाई, ठीक है। तो स्टेम बोरर जो है वो ही स्टेम में आपके होल्स बनाएगा, तो ये तो बहुत सिंपल सी बात है। अगर मैं आपको यहाँ आंसर में स्टेम बोरर दे देती तो आप फटाफट से टिक मार्क लगा पाते हैं ना, क्योंकि जैसे ही मैंने बोला कि स्टेम में या पेडंकल में ये जो है बोर कर देता है, होल्स बना देता है, तो स्टेम बोरर ही स्टेम में होल्स बनाएगा, ये तो बहुत नॉर्मल सी बात है, बहुत कॉमन बात है। तो यहाँ अगर मैं स्टेम बोरर दे दूँ तो आप फटाफट टिक मार्क लगा देंगे, लेकिन स्टेम बोरर का नाम जो है याद करना ज़रूरी है। तो नाम क्या है? काइलोपार्टेलस। काइलोपार्टेलस जो है आपके स्टेम बोरर का नाम है। एटलीस्ट आज ये एक नाम तो आप यहाँ से याद करके ले ही जाइए, काइलोपार्टस जो है स्टेम बोरर का नाम है। और हेलिकोवर्पा आर्मिजरम तो सभी को याद हो गई, तो दो नाम याद हो ही गए हैं, ठीक है। तीसरा नाम और कर लेते हैं, कैलोकॉरिस एंगिस्टाटा। कैलोकॉरिस एंगिस्टाटा हेड बग को कहा जाता है, कैलोकॉरिस एंगिस्टाटा आपके हेड बग को कहा जाता है। तो ये तीन नाम आज याद कर लीजिए। ऐसे ही धीरे धीरे जैसे जैसे एमसीक्यूज करते रहेंगे आप, इनको बार बार देखते रहेंगे ना, तो आपको थोड़ा थोड़ा अंदाजा लगता रहेगा, थोड़े थोड़े याद होते रहेंगे। तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेने का, चिल रहने का, ठीक है। The ladder shaped scraping on the rice leaves is due to. Ladder shape scraping का क्या मतलब है? लीफ को जो है आ, इस तरीके से स्क्रैप किया जाता है कि उस पर इस तरीके से मतलब यूं लेयर्स बन जाते हैं ना, तो लेयर्स जब लीफ पर बन जाते हैं तो ये लैडर शेप हो जाती है इस तरीके से। तो ये यहाँ पे स्क्रैपिंग ज़्यादा होगी, फिर यहाँ पर होगी, फिर यहाँ पर होगी, तो वो लैडर शेप अपीयरेंस देता है लीफ के ऊपर। लैडर यानी कि सीढ़ी, सीढ़ी के जैसी इसमें स्क्रैपिंग होती है, सीढ़ी के जैसी इसमें जो है पैटर्न्स बन जाते हैं जब ये स्क्रैपिंग करता है अपने हाथ से, उसको खुरचता है। और ये कौन सा इंसेक्ट ऐसा कर सकता है? डिक्लाडिस्पा आर्मीजेरा ऐसा कर सकता है, या फिर नेफोलो नेफोलोक्राइस मेडिनेलिस, या निम्प्यूला डिप्टिटेलिस, या फिर नन ऑफ द अबव. तो आपका डिक्लोडिस्पा तो हिस्पा होता है, राइस हिस्पा, ठीक है, तो ये हिस्पा होता है आपका। उसके बाद ये जो होता है आपका ने-, नेफ्लोकोरिस मेडिनेलिस, ये आपका लीफ रोलर होता है, लीफ रोलर, ठीक है। और निम्प्यूला डिप्टिकटैलिस जो है आपका, अ, केस वर्म को कहा जाता है, केस वर्म को आपका, अ, ये निप-, अ, निम्प्यूला डिप्टिकटैलिस कहा जाता है, ठीक है। तो बताइए लैडर शेप, अ, जो है स्क्रैपिंग किस में होती है? लैडर शेप स्क्रैपिंग आपकी हिस्पा में की जाती है, तो राइस हिस्पा जो है इसका राइट आंसर है। चलिए उसके बाद the integument comprises of insect morphology के तो हम वही बात है कि पूरी थ्योरी भी कर चुके हैं, तो इंसेक्ट मॉर्फोलॉजी से ये क्वेश्चन है। इंटेग्यूमेंट यानी कि इंसेक्ट की वाल, इंसेक्ट की वाल आपकी क्यूटिकल से बनती है, एपिडर्मिस और बेसमेंट तीनों से मिलकर बनती है। सबसे ऊपर क्यूटिकल लेयर होती है, फिर एपिडर्मिस होती है, फिर बेसमेंट होती है, तीनों से जो है आपकी इंसेक्ट की वॉल बनती है। चलिए तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर पसंद आई हो तो do like and share and subscribe, और, अ, जो है आपकी, अ, आज की क्लास यहीं समाप्त होती है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में विद न्यू मोर एमसीक्यूज़ और एमसीक्यूज़ के साथ। आप और मैं साथ-साथ सीखते रहेंगे और सिखाते रहेंगे और कोशिश करते रहेंगे कि हम, अ, साइंटिफिक नेम्स भी जो है लर्न करते रहें, राइट। तो साइंटिफिक नेम, अ, नेम्स को लर्न करने की कोशिश जो है चलती रहेगी। IFFCO का आपका पेड बैच शुरू हो रहा है 12 अप्रैल से। 12 अप्रैल से आपका पेड बैच शुरू हो रहा है। तो अगर, अ, IFFCO का फॉर्म आपने भरा है तो उसके लिए आप एनरोल ज़रूर करें ताकि आपकी जो, अ, तैयारी है वो बूस्ट हो सके। पेड बैचेस शुरू हो रहे हैं 12 अप्रैल से, इसमें वन टू वन इंटरेक्शन रहेगी, अच्छी आपकी पढ़ाई होगी, डिटेल में आपकी पढ़ाई होगी। लेते वक्त आप अड्डा 247 की वेबसाइट पर जा सकते हैं और कोड यूज़ कर सकते हैं Y four four eight, Y four four eight code को आप यूज़ कर सकते हैं। Thank you so much for today session. मिलते हैं 8 बजे अपनी बायोटेक्नोलॉजी की क्लास में। तब तक अपना ध्यान रखिएगा, खुशियाँ बांटिएगा और अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखिएगा। चलो गुड बाय।